गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। और बताइए, क्या आप लोगों ने होली की तैयारियाँ शुरू कर दी और क्या क्या आप लोगों ने अभी तक बनाया हुआ है? तो आज है sunday और इस समय बज रहे हैं मॉर्निंग के छः पैंतालीस। आज मैं जल्दी उठ गई हूँ। आप लोगों को आश्चर्य होगा क्योंकि वैसे तो मैं साढ़े सात, आठ बजे उठती हूँ, लेकिन आज मैं जल्दी उठ गई हूँ क्योंकि आज मुझे बहुत ढेर सारा काम है और सारे काम मुझे मॉर्निंग में जल्दी जल्दी ही करने हैं। इस वजह से आज मैं जल्दी उठी हुई हूँ। रात में देर से सोई थी, एक बज गया था लमसम, लेकिन फिर भी मुझे जल्दी उठना है था, इस वजह से मैं उठी क्योंकि अभी भी नींद आ रही है, मन नहीं कर रहा है उठने का, लेकिन क्या ही करें, उठना तो पड़ेगा ही कि काम जो करना है। और ये देखिए बाहर का मौसम कैसा है, बादल छाए हुए हैं और अच्छा लग रहा है। सुबह का मौसम जो होता है काफ़ी हल्की हल्की ठंडी ठंडी हवा चलती है, अभी भी हल्की हल्की ठंड है। तो अभी हम चल रहे हैं सीधा छत पर, क्योंकि अभी छत पर काम है हमें। और अभी मैं आ गई हूँ छत पे और आप देखते हैं सूर्य नारायण भगवान आ रहे हैं ऊपर, उदय हो चुके हैं। और देखिए इस समय आप आराम से सूर्य भगवान की तरफ देख सकते हो, तो उनको नमस्कार। और ये है छत जो बहुत ज़्यादा गंदी हो रही है और आज मुझे छत पे अपने पापड़ सुखाने हैं, प्लस मुझे पापड़ बनाने भी हैं, तो इसलिए मैं ट्राईबोर्ड ले आई हूँ शूट करने के लिए। और आज मैं अभी जा रही हूँ छत को साफ़ करने के लिए, क्योंकि छत अगर गंदी रहेगी तो वो जो पापड़ मैं सुखाऊंगी और जो बनाऊंगी वो गंदे हो जाएंगे धूल मिट्टी से। और ये टाइम ऐसा होता है कि इस समय हल्की हल्की नहीं, काफ़ी तेज़ हवा चलने लग, लगी है, तो पापड़ इधर उधर उड़ने भी लग जाते हैं, जिसकी वजह से पापड़ गंदे हो जाते हैं। तो मैं इससे पहले कि झाड़ू लगा दूंगी ताकि गंदगी ना रहेगी। और इससे पहले कि मैं झाड़ू लगाऊं, मैं अपने पूरे फेस को कवर कर लूँगी अपनी दुपट्टे की सहायता से, क्योंकि फिर धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ से काफ़ी टाइम हो गया, तीन चार महीने हो गए झाड़ू लगी। सर्दियाँ स्टार्ट हुई थी तब एक बार झाड़ू लगी थी ऊपर, अभी मतलब नहीं लगी है, वही नवंबर दिसंबर में लगी थी। छत पे जल्दी कोई मतलब इतनी ऊपर तीन फ्लोर का है तो ऊपर कोई आता नहीं है जल्दी, तो वही कपड़े सुखाने के लिए ही आते हैं, तो उस वजह से जल्दी कोई झाड़ू वाड़ू लगती नहीं है। लेकिन अभी काम है इसलिए मैं झाड़ू लगाने जा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं इधर झाड़ू लगा ले रही हूँ पाइप के पास, क्योंकि अभी क्या हुआ था कि समर साफ़ की गई थी, तो समर की जो मिट्टी निकली थी उस मिट्टी से छत ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो इधर मिट्टी ज़्यादा है। तो सबसे पहले यहाँ इधर मिट्टी साफ़ कर लेंगे।
और क्योंकि जो मिट्टी है वो चारों तरफ़ फैलेगी, इसलिए ये पाइप है जो इस पाइप के पीछे सारी मिट्टी में कर दूँगी। और इधर मेरे रखी हैं तुलसा जी और समी भगवान जी और पौधे भी जो हैं वो पतझड़ की वजह से काफ़ी उनकी पत्तियाँ वत्तियाँ सब झड़ गई हैं और सब पे नई पत्तियाँ निकल रही हैं। समी पौधे में तो पत्तियाँ नई निकल आई हुई हैं, लेकिन अभी अन्य पौधों में भी नहीं निकली हुई हैं, हल्की छोटी छोटी हैं। मैंने चप्पल उतार दिए हैं क्योंकि तुलसा माँ मैया को मैं छूने जा रही थी और ये समी भगवान तो उनको भी इससे पहले मैं चप्पल उतार दे दिया है मैंने। और चूँकि मैं पूजा करती हूँ इसलिए मैंने उनको से पहले साफ़ करने से पहले निकाल दिया था। और अब इधर मैं पूरी छत में जल्दी जल्दी मैं सफ़ाई झाड़ू लगा ले रही हूँ। और इसके बाद मुझे नीचे जाना है। नीचे का भी मैंने कोई काम नहीं किया है, मैं सीधा बस ऊपर आ गई हूँ। और अभी सभी लोग सो रहे हैं तो इस वजह से मैं सीधा ऊपर आ गई और अभी बज रहे हैं सात। तो आप सोच सकते हो इतनी जल्दी तो मैं ऊपर आती नहीं हूँ जल्दी। हाँ वो टहलना वहलना होता है तो मैं आ जाती हूँ, लेकिन अभी मैंने टहलना नहीं स्टार्ट किया है क्योंकि वंशु के एग्ज़ाम चल रहे हैं और वंशु को स्कूल जल्दी जाना होता है। तो इतना मॉर्निंग में टाइम नहीं रहता है कि आप टहलने वहलने जाओ। जहाँ बच्चे होते हैं हस्बैंड को जाना होता है मॉर्निंग में, वहाँ टाइम नहीं मिल पाता है खुद इतना सुबह सुबह या फिर मैं थोड़ा जल्दी उठूँ, जैसे कि पाँच बजे या चार बजे। धीरे धीरे टाइम का रूटीन मैं चेंज कर रही हूँ और आप सोचो मैं आज से ही अपना रूटीन मैंने धीरे धीरे चेंज करना स्टार्ट कर दिया हुआ है, क्योंकि अब मौसम बदल रहा है और सब जिससे कि मतलब मैं अपनी जितनी भी मेरी थोड़ी सी आलस वाली आदतें थी, वो धीरे धीरे मैं ख़त्म करने की कोशिश कर रही हूँ। और ये देखिए पूरी छत पे झाड़ू लग गई हुई है और अब कितनी साफ़ छत लग रही है। और कोना में कूड़ा जो है उधर कॉर्नर में लगा दूँगी। और ये अभी कान्हा जी के कपड़े जो मैंने कल धुले थे, मैं अभी नीचे नहीं ले गई। और ये सूर्य नारायण तो चलिए अब हम लोग नीचे चलते हैं। नीचे जो है गेट लगा देते हैं, नहीं तो बंदर आ सकता है। यहाँ बंदर बहुत होते हैं, सबसे ऊपर वाली छत पे नहीं आते हैं, इसलिए मैं ऊपर सबसे ऊपर वाली छत में ही पापड़ बनाऊँगी। और ये देखिए अभी नीचे जीने चलते हैं, काफ़ी जीने हैं लमसम में, और हम सेकंड फ्लोर में रहते हैं। तो ये देखिए हम लोग आ गए हैं, ये देखिए आ गए हैं जल्दी से। और अभी अब हम लोग नीचे काम करने में लग जाएँगे। गेट मैं बाहर से लगा गई थी क्योंकि अभी सब लोग सो रहे हैं, मैंने आपको बताया ही। और लॉक लगा लेते हैं। और ये मेरे कान्हा जी अभी भी सो रहे हैं क्योंकि मैं अभी नहाई नहीं। और अभी मैं हाथ मुँह धुल के अच्छे से प्रेस व्रेस करके आ चुकी हूँ किचन में। क्यों किचन में क्योंकि अभी मुझे सफाई करते करते साढ़े सात हो चुका है और अभी मैं ऊपर आए से नीचे आई हूँ तो इन लोगों को भी उठाना है क्योंकि वंशु का, का कल पेपर है और वंशु ने कल कोई पढ़ाई नहीं की थी, मतलब सैटरडे को कोई पढ़ाई नहीं की थी और मंडे को उनका पेपर है।
तो उन्हें टाइम से उठाना भी ज़रूरी है। और थोड़ा बहुत नहाएँगी, धोएँगी, खेलेंगी, कूदेंगी, फिर थोड़ी सी पढ़ाई करेंगी, इसलिए उनको टाइम से उठा दे रही हूँ। और हस्बैंड जी <coughs> सॉरी, हस्बैंड जी को भी मैंने उठा दिया हुआ है। सफ़ाई करने से ये होता है कि मतलब जो मतलब घर में सफ़ाई रहती है और वो तो फिर गंदगी नहीं रहती है और बीमारियाँ भी नहीं होती हैं। तो ये बहुत ज़रूरी काम होता है करना। और sunday है तो sunday को थोड़ी सफ़ाई हो जाने तो ही ये सही रहता है। बाकी मैं सफ़ाई अभी स्टार्ट नहीं हो पा रही क्योंकि मैं इस समय होली की तैयारी में लगी हुई हूँ, जैसे कि पापड़, चिप्स ये सब बनाना। तो उस चक्कर से, उस चक्कर में वो भी उतनी सफ़ाई नहीं हो पा रही है। और बसों के पेपर भी चल रहे हैं, उसमें उनको पढ़ाना वढ़ाना भी पड़ता है। इसलिए भी मैं अभी नहीं कर रही हूँ सफ़ाई। जैसे ये पेपर पर बसों के ख़त्म हो जाएँगे, थोड़ी होली की तैयारियों का काम हो जाए, उसके बाद मैं सफ़ाई स्टार्ट करूँगी। और ये बन रही है इंस्टेंट चिप्स, जो आप मेरे दूसरे channel Reema's home channel Reema's home kitchen में आप जाकर विज़िट कर सकते हैं, देख सकते हैं। और इन्हें बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, आप चाहो तो वहाँ जाकर देख सकते हो कि, कि कैसे बनाए जाते हैं। और ये मतलब इतने बिल्कुल वैसे ही बनते हैं जैसे मतलब आप मार्केट के खाते हो। और ये देखिए मेरी चिप्स बनकर तैयार हो गए हैं।
क्या करेंगे टिटनेस इंजेक्शन लगवाए क्या?
और अभी चूँकि मैं छत पे गई, मैंने सफाई की थी तो मेरा स्किन काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया है, तो इसके लिए मैंने ये पेस्ट तैयार किया हुआ है। बेसन, दूध और हल्का सा नींबू डाल दिया है। हल्दी नहीं डालूँगी क्योंकि अभी मुझे दोबारा छत पे जाना है। हल्दी से क्या होता है कि छत पे जाने से फेस काला हो जाता है। और ये मैंने फेस पर लगा लिया है, पूरी भूत लग रही हूँ मैं, देखो तो। और उसके बाद नहा के मैं किचन में आ चुकी हूँ और अभी कुछ खास नहीं बनाया है आज क्योंकि मूड नहीं था आज कुछ भी ही बनाने का जल्दी, क्योंकि पापड़ वापड़ भी बनाने थे मुझे। तो बस अभी मैगी बना रही हूँ क्योंकि वंशु ने बोला कि मुझे मैगी खाना है। और साइड में मैंने रख दिया था, मैंने चिप्स जो भूजे थे उसका तेल है। अब इसमें मैं आलू के पापड़ भूजूँगी क्योंकि सबकी डिमांड थी कि आलू के पापड़ भूनो। तो जो मेरे आलू के पापड़ फ़र्स्ट टाइम वाले थे वो थोड़े से ख़राब हो गए थे, तो इस वजह से मैं ये पापड़ जो हैं ये वाले भून के फिनिश कर दूँगी। तो इस वजह से इधर सामान बन ही रहा है। तो आज मैंने कुछ भी sunday स्पेशल में ऐसा कुछ भी नहीं बनाया हुआ है, केवल चिप्स ही बनाए हैं। और उसके बाद सीधा मैं डायरेक्ट खाना lunch बनाऊंगी क्योंकि जो है मतलब बच्चे हैं वो ज़्यादा रोज़ रोज़ अलग अलग खाना खाना पसंद नहीं करते हैं, तो सिंपल खाना उनको ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैं बनाती हूँ हस्बैंड जी के लिए, लेकिन बच्चे बहुत कम खाते मेरे, तो इस वजह से। तो अभी जल्दी से मैंने मैंने खाने की सारी तैयारियाँ कर ली हैं, मतलब चावल भिगो दिए हैं, आटा निकालने जा रही हूँ, दाल भी भिगो दी है, सारे काम मतलब मतलब मैं कर लेती हूँ साथ में ही।
सॉरी। और ये मैगी में <coughs> सॉरी। अभी मेरी तबीयत पूरी तरह से सही नहीं हुई है। <coughs> इसके लिए सॉरी। और ये देखिए <coughs> मैंने पापड़ भी निकाल दिए हैं। पापड़ जो हैं अभी पूरी तरह से सूखे नहीं हैं, लेकिन चूँकि लोगों को मतलब खाना था इसलिए मैंने भून दिया। और ये देखिए मेरा breakfast sunday का तैयार हो गया है, पापड़ की और ये मैगी और चिप्स मैंने पहले ही भून दिए थे तो उसका नाश्ता पहले ही हो गया है। और ये किचन में खाने की तैयारी हो रही है। ये देखिए दाल, सब लौकी की सब्ज़ी, चावल और रोटी। और अभी मेरा किचन कितना गंदा पड़ा हुआ है, मैसी सा पड़ा हुआ है। बस खाना सारा बन जाने के बाद मैं साफ़ करूँगी। और ये देखिए मैं वापस छत पे आ गई हूँ। ये मैंने आज पापड़ सुखाए हुए थे और इसके बाद मुझे और भी पापड़ बनाने हैं, वो मैं अभी बनाऊँगी। जैसे बन जाएंगे तो मैं आपको दिखाऊँगी। अगर आपको मेरा ब्लॉग पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.